हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का CBT exam study YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं CISF head constable ministerial भर्ती परीक्षा को लेकर। आज है 24 अक्टूबर और 24 अक्टूबर को हम लोगों का ट्विटर कैंपेन था। दोस्तों आप लोगों को ट्विटर पर भी मैं लेकर अभी चलूँगा, क्या हाल है वहाँ का, और दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन पहले यहाँ पर समझिए। देखिए दोस्तों, सच्चाई यही है कि CISF head constable ministerial भर्ती परीक्षा को लेकर सीआईएसएफ बिल्कुल लापरवाही कर रहा है। बहुत दिन से इसकी परीक्षा कंडक्ट नहीं करा रहा है। आप लोगों के अंदर भी डिमोटिवेशन आ चुका है। दोस्तों ये रियल है, आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा। लगभग दोस्तों चार से छः हज़ार ही कैंडिडेट इस परीक्षा के लिए बेसब्री से इंतज़ार भी कर रहे हैं, ज़्यादा कैंडिडेट इंतज़ार भी नहीं कर रहे हैं। आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, यदि आप लोगों की तैयारी अच्छी थोड़ी सी होगी तो इसमें कंपटीशन भी आप लोगों को उतना नहीं देखने को मिलेगा जितना सामान्यतः हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की किसी भी भर्ती में देखने को मिलता है। तो दोस्तों अब लेकिन बात कर लेते हैं सबसे मेन मुद्दे की कि ट्विटर अभियान का क्या हुआ, कब होगा आपकी परीक्षा। ज़्यादा स्टूडेंट ना सही, लेकिन जो भी स्टूडेंट की चाह है कि इसकी परीक्षा जल्द कंडक्ट कराई जाए, उनके द्वारा ट्विटर पर ट्वीट किए जा रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ट्विटर अभियान नहीं चला हुआ है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं यही कहूँगा कि आज तो कम से कम आप लोग ट्वीट करते रहिए, जिससे हो सकता है आप लोगों में से किसी एक का ट्वीट भर्ती बोर्ड तक पहुंच जाए। दोस्तों मैं लगभग सुबह से ही ट्वीट कर रहा हूं और आप लोगों का ट्वीट भी देख रहा हूं। तो दोस्तों आप लोगों का क्या जाता है, आज शाम तक दोस्तों आप लोग ट्वीट करते रहिए, जिससे आप लोगों के रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन निकल पाए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं सबसे मेन मुद्दे का कि कब हो सकता है परीक्षा। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोग जीडी कांस्टेबल परीक्षा की भी तैयारी कर रहे होंगे और भी किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे, इसी के सहारे बैठे नहीं होंगे। तो दोस्तों आप लोग उसकी तैयारी करते रहिए, उसका पेपर देते रहिए। आप लोगों का इसका शेड्यूल दोस्तों कम से कम आपके परीक्षा से 20 दिन पहले, 25 दिन पहले आ जाएगा। और दोस्तों कुछ ही सब्जेक्ट होंगे जिस पर आप लोगों को ज़्यादा ध्यान देना रहेगा। आप लोग आसानी से परीक्षा पेपर को क्रैक कर पाओगे, जिससे आप लोगों का किसी तरह का नुकसान ना हो पाए। अब दोस्तों बात कर लिया जाए इसके पेपर के बारे में कि पेपर कब तक हो सकता है। दोस्तों इसका एग्जामिनेशन शेड्यूल कभी भी जारी हो सकते हैं, कोई पार्टिकुलर अब समय नहीं रहा। लेकिन आप लोगों को मैं बता दूं, इसका एग्जामिनेशन शेड्यूल आने के बाद जैसा कि हमने बताया 20 से 25 दिन बाद ही आप लोगों का पेपर होगा। जिस तरह से अभी तक कोई शेड्यूल वगैरह आया नहीं है दोस्तों, उसके आधार पर मैं बता रहा हूँ। यही आप लोग मान सकते हो कि नवंबर के एंड से पहले आप लोगों का कोई भी पेपर वगैरह इसका नहीं होने वाला है। नवंबर दिसंबर के फर्स्ट से हो सकता है आप लोगों का ये पेपर कंडक्ट कराया जाए। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।